नमस्कार दोस्तो, ममता की रसोईनी आपका स््वागत है, मैं ममता दुबे आज बनाने जारी हूं बेशन प्याज के पराठे, जो खाने में बहुत ही स्वाधिश्ट होते हैं, ठंडियों में हम कई तरह के पराठे बनाते हैं, पर गर्मियों में आप बेशन प्याज के भी प क्वेस्ट है कि आप अभी तक मेरे चैनल पे न्यू है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को सेर करें और लाइक करें बेशन प्याज के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हमें डो लगाना होगा तो मैंने गेहू का आठा लिया है उसमें डाल दिया है थोड़ा सा नमा और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे नमक को चारो तरप और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक सॉप्ट डो क्योंकि जब भी हम भरवा पराठा बनाते हैं कोई स्टफिंग वाला पराठा बनाते हैं तो अगर डो हाड होता है तो पराठा फट जाता है तिसलिए हम देखिए इस तरह से गूधते हुए बस डो को बिल्कुल सॉप्ट कर लेंगे और यहाँ पर मैंने सॉप्ट डो लग दिया है और गैस की फ्लेम को अन कर लिया है अब मैंने डाल दिया है इसमें दो चम्मच ओयल जैसे हमारा ओयल गरम होगा तो मैं इसमें डाल दूंगी बारीक कटा हुआ लेंसन लेंसन की 7-8 के लिया मैंने लिया और सिछिल के बारीक कट कर लिया आप जब भी पराठे में के लिए लेशन लें तो बारिक कट करके लें क्योंकि यह इस्टफिंग भरते समय फट जाएगा अगर बारिक नहीं होगा तो यहां पर देखें मैंने जीरा डाल दिया है थोड़ा सा और अब मैं डाल दूँगी अजवाइन थोड़ा सा क्योंकि बेशन के पराठे हैं और बेशन थोड़ा सा हैवी होता है इसलिए मैंने अजवाइन डाला और फिर मैंने डाल दिया थोड़ा सा हींग और अब मैं डाल देती हूँ तिन से चार बारी कटी हुई हरी मिर्च और ये ग्रेट किया हुआ एक इंच अध्रक का टुकड़ा और इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं आप यहां पर प्याज लेशन नहीं खाते तो उसे इसकिप कर सकते हैं आप यहां पर मैं डालूँगी बड़े चम्मच से चार चम्मच बेशन और बेशन को भी हम अच्छे से इसमें भून लेंगे जब भी आप बेशन प्याज के पराठे बनाएं तो कभी भी कच्छा बेशन उसमें ना डालें आप इस तरीके से भून के डालिए देखिए कितना स्वाद अच्छा होता है और सेहत के लिए भी नुक्सान नहीं करता है यह देखिए ऐसे भून लेते हैं अच्छे से और यहां पर देखिए हमारा बेशन बून चुका है थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है तो मैं यहां पर बारीक कटकी हुई प्याज ले लूए लिए आप जब भी बेसन की पराठे के लिए प्याज लें तो प्याज को बारी कट कर लें बारी कट की हुई प्याज इस्टफिंग में अच्छे से भर जाती है और हमारा पराठा फटता नहीं है तहां पर बारी कट कर लिया है और प्याज को भी मैंने दो मिनट भून लिया है और यहां पर देखे प्याज डालने के बाद में मैंने थोड़ी देर तक भून लिया है और प्याज सौक्ट हो चुकी है तो मैं डाल देती हूं नमक उसके बाद मैं डाल रहे हूं हल्दी, अच्छा सा कलर आएगा, उसके बाद मैं धनिया पॉडर डाल दिया, और अब मैंने डाल दिया है कस्मीरी लाल मिर्च, और इन सारे मसालों को हम अच्छे से समें मिक्स करेंगे, और थोड़ी दिर तक भून लेंगे, प्याज के साथ य या फिर पराठे बनाते हैं, तो प्याज को इस तरह से बाद में डाल के भूनिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, और अब मैंने थोड़ा सा पूधीना लिया था, सूखा हुआ, उसे क्रस करके डाल दिया है, आप चाहें तो इसके जग़ा पे कसूरी मेती भी ले सकते हैं और जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी होती है, तो हम आटे को चेक कर लेते हैं, तो आटा हमारा बिल्कुल सेट है, अब हम डालते हैं इसमें एक चम्मच घी, और आटे को दुबारा से अच्छे से मसल लेते हैं, यह देखिए, जब आप इस टफिंग का पराठा बनाएं, तो आटा बिल्कुल आपका नरम होना चाहिए, यहाँ पर आटा हमारा बिल्कुल सेट हो चुका है, और अच्छा आटा त्यार हुआ है, अब मैं इसमें ऐसे थोड़ी बड़ी आकार की लोईया काट लूँगी, इस तरीके से, और लोईया काटके हम रख लेते हैं, एक यह देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ, यह इतनी मोटी है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है इसे, और अब मैं इस पे स्टफिंग रखूँगी, बीच में रखेंगे बिल्कुल स्टफिंग को, और इस तरीके से मोल लेंगे, यह देखिए, इस तरीके से कर लेत तो यहाँ पे देखिए, हलके हाथों से बेल लेते हैं, आपकी यह जो स्टफिंग है, यह बच चाहे तो आप इसे एक हपते तक फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हो, और जब भी आपका मन करें तो पराठा बना सकते हो, और एक पराठा हमारा बनके तयार हो गया है, तो मै डहला से साइड़ों से फोल्ड कर लेंगे, ऐसे फोल्ड करते जाएंगे, अपने यह बंद हो जाएगा, जेखिए आप बंद कर लेते हैं, और इसी में इसे दबा देते हैं इस तरी की से, और अब हम इसे बेल लेंगे, थोड़े जो चाहेरे से हमारा दूसरा प्राठा ब और गैस की flame को on कर लिया है, तवा के गरम होते ही मैंने गैस की flame को medium पे कर लिया है। और हमें पराठे medium flame पे ही सेखने हैं, तभी पराठे अच्छे बन के तियार होते हैं। और ये देखिए, एक side से जैसे थोड़ा सा हो जाता है, पक जाता है, तो हम इसे दूसरे side पलट लेते हैं, और इधर लगा लेते हैं गी। मैंने यहाँ पे देशी घी लगाया है, आप चाहे तो oil में भी पराठा बना सकते हैं। और ये देखिए, फिर पलट लिया, और दूसरे side से जीधर अभी घी नहीं लगा है, उधर भी हम घी लगा देंगे। और आप देख पा रहे होंगे कि पराठे हलकर कैसे फूर ने लगे हैं। और ये बेशन के पराठे बहुत ही स्वाधिश्ट होते हैं। आप इसे दही से खाईए, सबजी से खाईए, चटनी से खाईए, चाय के साथ खाईए। कैसे भी ये पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। आप इस पराठे की recipe को जरूर ट्राए करें। ये देखिए। और सेम जब हम प्याज की बेशन की कचवरी बनाते हैं या प्याज बेशन की पूरी बनाते हैं तो इस्टफिंग सेम बनती है और यह देखे एक प्राठा हमारा सिक्के त्यार हो गया है और मैं इसे उतार लेती हूं और बस दूसरा प्राठा भी इसी तरीके से सेख लेती हू और ये पराठा भी देखिए हमारा फूल रहा है बनके त्यार है तो मैं इसे उतार लेती हूँ और पराठों को सर्प कर लेती हूँ ये देखिए मैंने थोड़ा सा ओनियन का जो सैलेड होता है उसके साथ सब किया है आप देख पा रहे होंगे कितना टेस्टी दिख रहा है और यहां देखे चारो तरफी स्टफिंग भरी हुई है मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए दोस्तों